जिले में अब दो महीने तक पैरागलाइडिंग नहीं हो सकेगी इसके लावा ब्यास के धारा में भी अठखेलियां बंद रहेंगे जिले में 15 जुलाई से 15 सितंबर तक रिवर राफटीं, रिवर क्रोसिंग और पैरागलाइडिंग जैसी विभिन साहसिक गतिविदियों को स्थागित कर दिया गया है पकाइदा जिला परेटन अधिकारी कुलू सुनैना शर्मानी सभी परेटन इकाईयों को आदेश चारी कर दिये हैं नियुमों के तहत 15 जुलाई से 2 महीने तक साहसिक गतिविदिया नहीं हो सकेगी जिला कुलू में बरसात की दिनों में साहसिक गतिविदियों पर रोक रहती है इस बार भी 2 माँ की रोक परेटन विभागने लगाई है ऐसी में कुलू मनाली आने वाले प्रेटकों को 15 सितंबर के बाद ही रिवर राफ्टिंग और पैरा गलाइडिंग जैसी विभिन साहसिक गतिविदियों का आनत मिल सकेगा निर्धारित समय अबधी के बीच किसी भी तरह की गतिविदिय नहीं करवाई जा सकेगी नियुमों का उलंगन करने वालों पर कारवाई अमल मिलाई जाएगी इस संबंद में जिला परेटेन अधिकारी कुलू सुनैना शर्मा निकाया की 15 जुलाई से 15 सितंबर तक रिवर राफ्टिंग और रिवर क्लोसिंग और पैरा गलाइडिंग जैसी विभिन साहसिक गतिविदियों पर पूर्ण रूप से रोक रहीगी उन्हों का कि संबंद में आदेश भी जारी कर दिया गया है देखें जहां तक बरसात की बात है तो बरसात जिस दिन अभी भी बारिश हो रही है उस वक्त भी जो है वो एडवेंचर के तिविदिया जो है वो नहीं की जा रही है परन्तु अफिशली आधिकारिक तौर पर 15 जुलाई सिले के 15 सप्टेंबर तक हर तना की जो एक्टिविटी जाए वो राफ्टिंग है पाराग्लाइडिंग है जिप लाइन रिवर क्रॉसिंग जितनी भी इस प्रकार के अडवेंचर दिविधिया है वो सारी जो है वो बंद कर दी जाए जाए जो नदी किनारे जित आपको बता दी कि जिले में अब दो महीने तक पैराग्लाइडिंग नहीं हो सकेगी इसके इलावा ब्यास की धारा में भी आठ खेलियां बंद रहेंगी जिले में 15 जुलाई से 15 सितंबर तक रिवर राफ्टिंग रिवर क्रॉसिंग और पैराग्लाइडिंग जैसी विभि टीवी के लिए कुल्रू से मनमिंदर अरोडा की रिपोर्ट